हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आपके लिए लेकर आया हूं Tarot with Krishna में एक नया सेशन, और आज का जो टॉपिक है यह है weekly horoscope का, यानी साप्ताहिक राशिफल का। 14 November से लेकर के 20 November तक का सप्ताह दिन प्रतिदिन आपके लिए कैसा जाने वाला है, इसी के ऊपर आज की tarot reading रहेगी। हर राशि के लिए टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। क्लिक करके टाइम स्टैम्प्स पर क्लिक करके आप अपनी राशि की रीडिंग को डायरेक्टली देख सकते हैं। और जो लोग मेरे साथ आज फर्स्ट टाइम जुड़े हैं उन सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं Astroguru चैनल पर। आप सभी का स्वागत है। Astroguru फैमिली का हिस्सा बनिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। और अगर पहली बार आप देख रहे हैं मुझे तो प्लेलिस्ट को चेक करिए, बहुत सारे सब्जेक्ट्स पर मैंने tarot reading करी है, उससे आपको काफ़ी मदद मिल सकती है। और मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स, आप सभी का मैं दिल से बहुत बहुत आभारी हूं आपके सहयोग और प्यार के लिए। वीडियो को शुरू करने से पहले आपको याद करा दूं कि मैं एक प्रोफेशनल Tarot रीडर भी हूं, तो आपकी स्क्रीन पर ये जो नंबर आ रहा है आप इसके ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आप अपने लिए एक पर्सनल tarot reading सेशन चाहते हैं तो, या आप अपनी कुंडली रीड करवाना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं इस पर कांटेक्ट, because मैं एक वैदिक एस्ट्रोलॉजर भी हूं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। पहली राशि लेते हैं Aries यानी मेष राशि। शुरुआत Aries से ही होती है। मेष राशि पहली राशि है राशि चक्र की। 12 राशियां होती हैं। अच्छा, तो ये जो राशिफल है ये आपके लिए मैं लेकर के आता हूं हर वीक <laughs> और ये मोस्टली चंद्र राशियों पर आधारित होता है, क्योंकि चंद्रमा ही मन का कारक है। तो आपकी कुंडली, आपके बर्थ चार्ट में चंद्रमा जिस नंबर पर है उसी नंबर की जो राशि का नंबर है वो आपकी राशि हो जाती है। ओके, तो मेष राशि आपके लिए 14 November का जो दिन है ये सावधानी से इस्तेमाल करने वाला दिन है। सफलता सुनिश्चित तो है लेकिन संघर्ष के बाद में है। ऐसे नहीं है कि जल्दीबाजी में आपको सफलता मिल जाए या अनायास मिल जाए। संघर्ष करेंगे, हार नहीं मानेंगे, पीछे नहीं हटेंगे, आपकी सफलता को कोई रोक नहीं सकता है। लेकिन प्रेम संबंधों में थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है, वैवाहिक अवैवाहिक दोनों के, <clears throat> क्योंकि प्रेम संबंधों में थोड़ी सी कड़वाहट आ सकती है। आपकी वाणी से, आपके मुंह से कुछ ऐसा निकल सकता है जो आपके पति, जो आपके स्पाउस यानी आपके जीवन साथी को या आपके लवर को पसंद ना आए, तो इसका थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है। 15 November का जो दिन है ये दिन भी संघर्षों में ही आपको डालेगा, लेकिन इस दिन के जो संघर्ष हैं वो चौदह तारीख से थोड़ा अलग होंगे। चौदह तारीख वाले संघर्ष तो सफलता दिला रहे थे, ये वाला जो संघर्ष पंद्रह तारीख का है ये आपको परेशान कर देगा। मींस जैसे कोई आर्गुमेंट शुरू हो गया, अब उस आर्गुमेंट में आप कितने भी बढ़िया लॉजिक्स दे दें, तर्क दे दें, आपकी बात को सुनी ही नहीं जाएगी। तो थोड़ा सा इंट्रोवर्ट हो जाएं। पंद्रह तारीख को थोड़ा कम बोलें, थोड़ा कम एक्सप्रेस करें। अगर जैसे कभी कभी होता है ना कि अपने ही फैमिली का मेंबर या अपना ही कोई अपना लवर, अपनी वाइफ या पति या कोई भी कभी कभी कुछ बेवकूफ़ियां कर रहे होते हैं और आप उनको जब रोकते हैं तो आप पर ही गुस्सा हो जाते हैं। तो पंद्रह तारीख को ये नहीं करना है, थोड़ा सा उनको करने दीजिए जो कर रहे हैं। अगर आपसे पूछ लें तो एडवाइस कर दें, नहीं तो चुपचाप देखें। थोड़ी मोड़ी गलती अगर वो करते हैं और बाद में आकर पछताते हैं, आ, उनको पछतावा होता है कि अरे यार ऐसा ऐसा हो गया और मेरा इसमें प्रॉब्लम हो गई, मैं फंस गया, तो उनको सहानुभूति भी दें और निकलने का रास्ता भी बताएं। आर्गुमेंट से दूर रहें, झगड़े की स्थिति को उत्पन्न ही ना होने दें अपने संबंधों के बीच में। अब बात करते हैं सोलह तारीख की। सोलह नवंबर का जो दिन है ये धन के मामलों में आपको सफलता की ओर तो ले जाएगा, लेकिन अगर आप धन के मामले में किसी ऐसे प्लान पर काम कर रहे हैं जो future में आपको सफलता देता, तो वो प्लान आपका सही चलेगा और उसमें आपका फोकस बना रहेगा। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात की भी संभावना है और किसी ऐसे से भी मुलाकात हो सकती है जो आर्थिक मामलों में future में आपको एक सपोर्ट प्रदान करे। पैसे नहीं देगा, सपोर्ट देगा, कोई आइडिया दे सकता है, किसी नई कंपनी में जॉब बता सकता है, तो इस तरह की चीजें। अब बात करते हैं सत्रह तारीख की। सत्रह नवंबर का दिन ट्रायंगुलर सिचुएशंस में थोड़ी सफलता कम दिखाता है, असफलता दिखाता है, यानी थोड़ी परेशानियां क्रिएट किए रहता है। बट इस दिन आप अगर थोड़ा सतर्क रहते हैं तो सारी समस्या हल भी हो सकती है और चीजें आपके फेवर में आ सकती हैं। लेकिन फिर भी प्रेम संबंधों के लिए ये दिन बढ़िया नहीं है, क्योंकि इस दिन आपके प्रेमी या प्रेमिका के द्वारा आपके ऊपर कोई ऐसा आरोप लग सकता है जो बेबुनियाद भी हो सकता है और जिसकी कोई ग्राउंड लेवल हो सकती है। तो अगर आपने गलती करी है तो अपने आप को बचाने का प्रयास करिए, क्योंकि गलती में तो खुद को बचाना बनता है। लेकिन अगर गलती नहीं है तो उन्हें उनके हाल पे छोड़े, बताएं कि मेरी गलती नहीं है, और <clears throat> टाइम बीतने के साथ ये चीज़ आपको खुद समझ में आ जाएगी, तो उनको फील हो जाएगा या उनको आइडिया मिल जाएगा कि असल में आपकी गलती नहीं है। इन चीज़ों के अलावा सत्रह तारीख को किसी को प्रॉमिस मत करिएगा। अट्ठारह नवंबर का जो दिन है बढ़िया रहेगा, चीज़ें आपके फेवर में, आपके व्यक्तित्व में एक अपनापन होगा जिसकी वजह से लोग आपकी ओर आकर्षित होंगे, लेकिन आप थोड़ा अंदर से दुखी रहेंगे। आपके पर्सनालिटी वाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप अंदर से जो दुखी फील करेंगे ना, वो दुख कभी-कभी आगे दिखाई देने लगेगा जब लोग पूछेंगे क्या हुआ, कुछ मिसिंग सा लग रहा है आपको आज। तो अपने आप को ऐसा पर्सन मत बनाएं जो कुछ मिसिंग सा कर रहे हैं या कुछ मिस कर रहे हैं, क्योंकि कुछ भी मिस नहीं है। और अगर आप ऐसा फील कर रहे हैं लगातार इस पूरे दिन अट्ठारह तारीख को, तो अपनी फीलिंग को अपने ही पास रखें। कभी-कभी होता है ना कि जब आप बड़ा दुखी फील करते हैं तो अपनी सारी बातें जाकर तीसरे को बता आते हैं और बाद में लगता है कि अरे गड़बड़ हो गई, उसको नहीं बताना था, तो ये नहीं करना है। उन्नीस नवंबर का जो दिन है ये <clears throat> आपके लिए देखिए, सफलतादायक है, व्यापार वृद्धि के लिए बढ़िया है, जॉब में भी ग्रोथ के लिए या जॉब में सफलता के लिए भी बढ़िया है। बस प्रॉब्लम यह है कि लोग इस दिन आपको ताने वाने मार सकते हैं, लोगों का बिहेवियर आपके प्रति बहुत अच्छा नहीं रहेगा, इसलिए आपको अपनी इमेज की सिक्योरिटी करनी होगी। अपनी इमेज को किसी भी कीमत पर खराब न होने दें, इसका ध्यान रखें। और इस मामले में अगर दो चार लोग नाराज, मैं एक की बात नहीं कर रहा, मैं कहता हूं दो चार लोग नाराज हो जाते हैं तो बिल्कुल नाराज होने दीजिए, परवाह मत करिएगा। अगर फैमिली मेंबर भी नाराज होते हैं तो बिल्कुल उनको नाराज करिए। वो बोलें कि आप जो कर रहे हैं हम नाराज हो जाएंगे, तो बोलिए हाँ मैं नाराज ही कर रहा हूं या कर रही हूं आपको। आपका बिहेवियर मेरी इमेज को खराब करेगा, तो बेहतर है कि आप नाराज हो जाएं बजाय मेरी इमेज खराब होने के। ठीक है। अच्छा, अब अगला जो 20 तारीख है ये सबसे मजेदार दिन है, क्योंकि इस दिन आप जिस काम को हाथ में लेंगे उसे सफल होने से कोई रोक नहीं सकता, पॉइंट नंबर वन। बट वो काम सिर्फ उसी कंडीशन में सफलता की ओर जाएगा जब आप उस काम पर पूरा फोकस कर दें और मर्सीलेसली यानी दया भावना के बिना काम को करना शुरू कर दें। नाइट ऑफ द स्वॉर्ड्स का कार्ड है जो बताता है कि अगर आप दूसरों की परवाह करके चलते हैं तो मुसीबतें अपने लिए खड़ी करेंगे, और अगर अपने से 15 वर्ष बड़े किसी व्यक्ति से सलाह लेकर काम करते हैं तो भी अपने लिए मुसीबतें खड़ी करेंगे। तो ये दो चीजें नहीं करनी, सिर्फ अपने को फोकस रखिए, अपनी सफलता पर ध्यान रखिए और ये चीजें आपके लिए होंगी। प्रेम संबंधों के लिए ये दिन भी बहुत बढ़िया नहीं है, सावधान रहने की जरूरत है। तो मेष राशि, ये था आपके लिए राशिफल 14 से 20 नवंबर के लिए। दूसरी राशि लेते हैं वृषभ राशि यानी Taurus. वृषभ राशि आपके लिए 14 नवंबर का जो दिन है ये अच्छा और आपके फेवर में रहेगा। आप अपनी चीजों को अगर थोड़ा हाइड करके चलते हैं तो आप इस दिन का पूरा फायदा उठा सकते हैं। योजनाएं हाइड कर दीजिए, क्या करने जा रहे हैं ये हाइड कर दीजिए, और अपने प्लान्स तो किसी को गलती से भी मत बताइए। लेकिन दूसरों की इन्हीं बातों को सुनने के लिए कान खुले रखिए, खड़े कर लीजिए। <laughs> मीन्स आपको एक अच्छा लिसनर इस दिन बनना है। अगर कोई आता है और आपको अपने आइडियाज बताने शुरू करना करता है या करती है तो आपको बिल्कुल इंटरेस्ट लेना है। अगर इंटरेस्ट नहीं आ रहा तो भी शो आउट करिए कि आप बड़े इंटरेस्टेड हो रहे हैं। इससे क्या होगा, उस पर्सन की नजर में आपकी इमेज बहुत बन जाएगी। इन चीजों के अलावा आर्थिक मामलों में उन्नति, व्यापार में उन्नति और जॉब के सेक्टर में सफलता दर्शाता है ये कार्ड, ये दिन। और प्रेम संबंधों के लिए भी दिन बढ़िया रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 15 नवंबर का दिन थोड़ा सा हालांकि पेशो पेश वाला रहेगा, जब आप इफ एंड बट इधर या उधर, इसको करूं उसको करूं, इधर जाऊं उधर जाऊं, वो था ना गाना कहते इस फूल ते थे उस फूल ते, तो वो तो किसी पर भी जा रहा था। आप कहां जाएंगे आपको पता नहीं, आप कंफ्यूज बहुत रहेंगे। इस कंफ्यूजन से बचने का सबसे आसान तरीका क्या है? देखिए, दो रास्ते, इधर जाएं या इधर जाएं, हो गई कंफ्यूजन। दोनों रास्तों को इमेजिनेशन में लाइए कि ये जो दो ऑप्शंस आपकी लाइफ में आ रहे हैं, इन दो ऑप्शंस में से तीसरा क्या है। कहते हैं ना हेड या टेल, सिक्का उछाला या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, है ना। सिक्का खड़ा भी हो सकता है। यह है तीसरा रास्ता। <laughs> हेड और टेल आने से पहले मैं सिक्के को कैच कर सकता हूं। यह है तीसरा रास्ता। कोई ना कोई तीसरा वे जरूर होगा। अगर आप दिमाग लगाएंगे तो आपको मिडिल वे मिल जाएगा और उसी वे पर आपको जाना है। द्विपक्षीय मामलों में, टू वे सिचुएशंस में चीजें आपके फेवर में नहीं रहेंगी। दूसरों के साथ डील करते समय थोड़ा सावधान रहें। अपने जीवन साथी को जानबूझ करके नाराज नहीं करना है। अपने प्रेमी या प्रेमिका से थोड़ी सी छेड़खानी आप इस दिन कर सकते हैं, थोड़ा मोड़ा उनको गुस्सा दिला सकते हैं, लेकिन बहुत बड़ा गुस्सा मत दिलाइएगा। आपके प्रेम संबंध इस दिन बढ़िया रहेंगे। <clears throat> 16 नवंबर के दिन सिचुएशन में आप फंस भी सकते हैं और निकल भी सकते हैं। जो सिचुएशन है अगर उसमें आप फंसते हैं तो आपको अपने आप को निकालने की कोशिश करनी है, किसी की हेल्प नहीं करनी है। अगर कोई और भी उसी सिचुएशन में फंसा हुआ है तो आपको उसे छोड़कर खुद की मदद पहले करनी है। यह है पॉइंट नंबर वन। दूसरा, किसी बड़े भारी काम को इस दिन नहीं करना, अवॉइड करें, कोई नई शुरुआत ना करें। दिन बहुत बढ़िया नहीं है, लेकिन इस दिन को अपने फेवर में लाने का सिर्फ एक तरीका है और वो यह है कि आप सेल्फ सेंट्रिक, सेल्फ फोकस्ड हो जाएं। हो सकता है लोग आपको सेल्फिश कहें तो कहने दीजिए, बिल्कुल बढ़िया बात है, सेल्फिश होना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर मेरी अपनी आइडियोलॉजी से सुने, जो लोग नए होंगे उनको मजा आएगा और पुराने वाले जानते हैं, तो मेरी आइडियोलॉजी है कि सेल्फिश होना बहुत अच्छी बात है। बाकी परोपकारी लोग तो बंदूक लेकर के घूम रहे हैं पूरी दुनिया में। <laughs> सारे टेररिस्ट परोपकार करते हैं ना, उनका तो मानना ही है कि वो किसी और के लिए काम करें, अपने लिए तो कुछ भी नहीं करे। तो आप अपने लिए करें, आप परोपकारी ना बने। क्यों? क्योंकि जब आप अपने लिए करते हैं तो आपसे जुड़े लोगों का अपने आप फायदा होता है। अगर आप अपने लिए कमाई शुरू करते हैं, अपने लिए इनकम शुरू करते हैं, अपना रहन सहन स्टैंडर्ड करते जाते हैं, तो परिवार का ऑटोमेटिकली फायदा होता है। पनीर लेकर आएंगे, घर में बनाएंगे तो पूरा परिवार खाएगा ना। दो पीस लाके उसकी सब्जी तो बना नहीं सकते कि छोटे छोटे दो पनीर लें और उसकी सब्जी बना के खुद खाएं। तो इसलिए चीजों को समझे। पनीर का एग्जाम्पल इसलिए दिया क्योंकि मैं शाकाहारी व्यक्ति हूं, <clears throat> नॉनवेज नहीं खाता। <laughs> अब अगली लाइन नहीं बोलूंगा। इन चीजों के अलावा प्रेम संबंधों के मामले में सोलह तारीख को आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि आप अपने लवर को ना, मतलब अदरवाइज चीजों में इन्फ्लुएंस ना करें। किसी भी ऐसी चीज में अपने लवर को इन्फ्लुएंस नहीं करना जो नैतिकता के विरुद्ध हो। ध्यान रखिए, बस अब इतना काफी है, इससे आप समझ जाएंगे। मोरल्स के अगेंस्ट किसी काम को करने के लिए अपने लवर को इन्फ्लुएंस नहीं करना है सोलह तारीख को, नहीं तो इसका बैकफायर आपको मिलेगा, नुकसान आपका होगा। सत्रह नवंबर की बात करते हैं। ईश्वर की ओर आपका रुझान रहेगा, ईश्वर भक्ति की ओर आप मुड़ेंगे, स्पिरिचुअलिटी में आप इन्वॉल्व हो सकते हैं, इंक्लूड हो सकते हैं, मेडिटेशन, ध्यान, इन सब चीजों में जा सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ आपकी रूडनेस बहुत बढ़ेगी। जो स्पिरिचुअल लोग होते हैं ना, कभी-कभी बड़े रूड होते हैं। <laughs> अब उस चीज पर नहीं बात करेंगे। तो आपकी जो रूडनेस है वो इस चीज पर ज्यादा हो सकती है कि लोग और सिचुएशन आपके अनुसार चलने चाहिए, और चूंकि चीजें आपके अनुसार सारी नहीं चल सकती तो आपका गुस्सा इस दिन बढ़ सकता है। तो गुस्से को हाइड रखिए, छिपा लीजिए, उसे आवरण में डाल लीजिए। अदरवाइज ये दिन नए काम को शुरू करने के लिए भी बढ़िया है। आप जिन चीजों में अपने आप को इन्वॉल्व करेंगे और शांतिपूर्वक काम करेंगे, बिना दूसरों की परवाह किए हुए या दूसरों की मदद मिले ना मिले कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आपके लिए ये दिन बहुत ही बढ़िया और प्यारा रहेगा। 18 नवंबर की बात करते हैं। धन के मामले में सफलता दिखाता है ये दिन, और मोस्टली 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 आपका धन आपके परिवार के ऊपर खर्च होगा। परिवार के जरूरतों के लिए, परिवार की गैर जरूरतों के लिए भी। गैर जरूरतें मतलब उन चीजों के लिए जिनकी जरूरत परिवार को नहीं थी। जैसे वो कहते हैं ना कि 32 इंच का टीवी लेने गए थे और 56 इंच का लेकर आ गए। जरूरत फिर 32 इंच की थी लेकिन 56 लेकर आए। अब घर में लाने के बाद लगता है कि अरे कुछ ज्यादा बड़ी खरीद ली। तो ये थोड़ी सी जो फिजूल खर्ची थी, हालांकि इससे फायदा तो परिवार का है, बट ये हो जाएगा। एक काम और करिएगा, थोड़े पैसे अगर खर्च हो रहे हैं और आप शॉपिंग पे गए हैं 18 तारीख को, तो थोड़े अपने लिए भी खरीदिएगा, क्योंकि उससे आपको बड़ा सुकून मिलेगा। तुरंत नहीं मिलेगा, उस दिन नहीं मिलेगा, बट बाद में मिलेगा, आपको अच्छा लगेगा। और, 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 और बस इतनी चीजें हैं। और परिवार के साथ आपके संबंध बढ़िया रहेंगे इस दिन, किसी तरह की कोई समस्या 18 तारीख को नहीं दिख रही है। और धन के मामले में अगर आप कुछ इन्वेस्टमेंट करते हैं या कोई प्लान पर काम करते हैं 18 तारीख को, <laughs> हंस इसलिए रहा हूं कि इस कार्ड को निकालने के बाद 19 तारीख का ये 18 वाला अभी भी बता रहा था। तो खैर, तो अगर कुछ काम करते हैं, कोई प्लान करते हैं future के लिए, तो वो भी आपके लिए लाभदायक और फायदेमंद होने वाला है। अब 19 की बात कर लें, ठीक है, अब हो गया इनका। 19 तारीख सिचुएशन थोड़ी आपके फेवर में नहीं रहेगी, लेकिन इसके बावजूद चीजें आपके कंट्रोल में रहेंगी। सिचुएशन आपके फेवर में नहीं है, लेकिन उस सिचुएशन को मैनेज करना आपके कंट्रोल में है। तो अपने कंट्रोल पर ध्यान देना है, उस सिचुएशन का फेवर या नॉन फेवर होना आपको परेशान ना करे, इस चीज के लिए सतर्क रहें और तैयार रहें। ये जो मोमेंटम होगा, जब चीजें आपके फेवर में नहीं होंगी तो एक तरह का पॉज मोमेंट इसे हम कहते हैं, और इस मोमेंट में आपको सोचने वाला काम करना है। थिंक थिंक थिंक। थिंकिंग में आप जब जाएंगे, सोच में जब डूबेंगे, तो आपकी सोच से आपको समझ में आएगा कि आपके प्लान में क्या गलती है और कहां पर ठीक करना है। ये पॉज मोमेंट बिल्कुल वैसा है जैसे आपने अगर F1 रेस देखी हो तो ट्रैक पर गाड़ियां जब दौड़ती हैं तो वो अपने, उनका जो अपना एक स्टॉल या उनकी टीम का एक एरिया होता है फिक्स्ड, वो चूंकि लैप होता है ना, बार बार राउंड लगाती है, तो अपने एरिया में आकर गाड़ी रुक जाती है, तो उनकी टीम उनकी पेट्रोलिंग कर देती है, पेट्रोल भर देती है और उनके टायर को बदल देती है, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता कि वो हवा भरे और एयर को चेक करें, क्योंकि अब आप ये भी जान लें कि F1 race की गाड़ियों के टायर की एयर क्वालिटी को चेक या एयर इंडेक्स को चेक करने और एयर को कंप्लीट करने में जितना टाइम वेस्ट होगा उससे तेजी से, उससे ज्यादा जल्दी से उनकी टीम उनके चारों टायर को बदल लेती है। <laughs> ये बड़ा मजेदार था, मतलब जब मुझे इसके बारे में पता चला तो मैं भी हैरान हो गया कि अच्छा ये इसलिए टायर को बदलते हैं क्योंकि वो लैप में जब दो बार लैप लगा लेती है गाड़ी तो उसके टायर की एयर थोड़ी सी प्रेशर में कम हो जाती है, तो उस एयर को फिर से एयर प्रेशर को मेंटेन करने का सबसे ईजीएस्ट वे उनके पास होता है टायर को चेंज कर देना, और वो बिल्कुल चारों व्हील्स को निकालते हैं और नए लगा देते हैं। मतलब वो तीस सेकंड से भी कम टाइम में लेते हैं, मतलब वो बीस सेकंड ऐसे ही है, पंद्रह सेकंड बीस सेकंड में वो चारों टायर निकाल के बदल ले जाते हैं। बहुत तेजी से काम होता है। तो खैर आपके लिए ये बिल्कुल वैसा ही पॉज मोमेंट होगा जब आप अपने टायर, मतलब टायर को नहीं बदलना आपको <laughs> आपको अपने प्लान, जो प्लान आपका रुक गया, जिस प्लान में पॉज आ जाएगा आपको उन्नीस तारीख को, उसकी गलतियां बारीकियां आपको दिखेंगी और उन्हें ठीक कर लेना है। इन चीजों के अलावा आप किसी को प्रॉमिस नहीं करेंगे इस दिन, इसका याद रखिएगा। अगर आप प्रॉमिसेस करते हैं तो आपके लिए बड़ी मुसीबतों का सामना आने वाले समय में आपको करना पड़ जाएगा, क्योंकि आपके प्रॉमिस बड़े परेशानी में डालने वाले आपको होंगे। बीस तारीख बढ़िया रहेगा, दिल फेंक आशिक आप बने रहेंगे। अच्छा, ये जो दिल फेंक आशिक है ये अनमैरिड्स के लिए है, मैरिड कपल्स के लिए नहीं है। तो मैरिड वाले दिल फेंक आशिक नहीं रहेंगे, जो अनमैरिड है वो दिल फेंक आशिक रहेंगे, मतलब उनको मल्टीपल लोग पसंद आ सकते हैं, क्रश नहीं होगा, प्यार नहीं होगा। लेकिन अगर आप सिंगल हैं, अगर आप सिंगल हैं तो आपका किसी पर क्रश जा सकता है या किसी से प्रेम हो सकता है। इन चीजों के अलावा किसी नए या पुराने दोस्त, किसी नए या पुराने दोस्त से मुलाकात होगी, फ्रेंड से मुलाकात होगी। अब पहले तो पुराने वाले का तो सब समझते हैं, नए का क्या मतलब है? नए का मतलब हाल में ही बना कोई ऐसा फ्रेंड जिससे पिछले कुछ समय से आपकी मुलाकात नहीं हुई थी। वो पर्सन पुराना तो नहीं है बट उससे मुलाकात नहीं हुई थी, तो उससे मुलाकात हो सकती है और लोग आपके व्यवहार को पसंद करेंगे, परिवार में आपका सम्मान बढ़ेगा, चीजें आपके फेवर में बीस तारीख को रहेंगी। तो Taurus यानी वृषभ राशि, यह था आपके लिए राशिफल चौदह से बीस नवंबर तक के लिए। तीसरी राशि लेते हैं Gemini यानी मिथुन राशि। मिथुन राशि आपके लिए चौदह नवंबर का दिन सिचुएशन में गो थ्रू करने का है। अगर कुछ ऑकवर्ड सिचुएशन आपके साथ बन रही है या चीजें आपके फेवर में कम आ रही हैं तो उस अनफेवर वाली सिचुएशन को भी गो थ्रू करें, आगे बढ़ें उसको लेकर के, वो वो प्रॉब्लम को लेकर के ही आगे बढ़ जाइए। प्रॉब्लम कभी-कभी होती है ना, कहते हैं कि प्रॉब्लम ने हमारे पैरों में बेड़ियां डाल दी, हम आगे नहीं जा सकते। तो मैं कहता हूं कि प्रॉब्लम को ही उठा लीजिए गोद में और लेकर आगे बढ़िए कि चल मेरी प्रॉब्लम साथ में चल, तू भी चल। तो माइंडसेट ऐसा हो जाए कि प्रॉब्लम आपको रोक नहीं सकता, आप प्रॉब्लम को एडॉप्ट करने को तैयार हैं, फिर आपकी प्रॉब्लम हवा होनी शुरू हो जाएगी, आपके आपके हाथ से, मतलब आपके जीवन से निकलनी शुरू हो जाएगी। प्रेम संबंधों के लिए और पर्सनल रिलेशनशिप दोनों के लिए ये दिन बढ़िया भी है और बुरा भी है। डिपेंड करता है कि आपकी अपनी मेंटेलिटी कैसी है, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग ही ये तय होगा।
अब बात करते हैं पंद्रह तारीख की। पंद्रह नवंबर बहुत बढ़िया दिन रहेगा और पंद्रह नवंबर को चीजें आपके फेवर में भी रहेंगी, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, व्यापार में उन्नति के योग हैं, सिचुएशन आपके लिए बहुत मैनेजेबल होगी, आप अच्छे डिसीजन ले सकते हैं और अच्छे एडवाइस कर सकते हैं, लेकिन एडवाइस करने के लिए उतावलापन नहीं दिखाना। किंग की तरह शांति से बैठे रहिए, जैसे राजा होते हैं ना। अब सपोज करिए कि आप किसी किंग को जानते हैं, एक राजा है जो आपका दोस्त है, आप किसी प्रॉब्लम में हैं तो राजा क्या करेगा? वेट करेगा कि आप आए और उससे बात करें। राजा है तो महाराज कहेंगे कि महाराज मैं ऐसी समस्या में हूं, क्या करें, फिर वो आपको उपाय बताएगा। लेकिन किंग वेट करेगा। तो किंग का काम क्या है? थोड़ा रुकना, ठहरना और ठहर के डिसीजन लेना, ठीक है। तो इस चीज को समझें। जैसे जंगल का राजा शेर होता है, लेकिन अगर शेर की क्वालिटीज को देखें, और आपको पता होगा अब तो साइंस में सब कुछ आ चुका है, इंस्टाग्राम पे आता है कि 24 में से करीब 18 से 20 घंटे शेर सोता रहता है। तो इतनी देर सोने वाला जंगल का राजा कैसे है? क्योंकि अच्छा, उसके अंदर ना फुर्ती है बहुत चीते वाली, ना तो लोमड़ी जैसा तेज दिमाग उसके अंदर है, ना जिराफ जैसा वो लंबा है, ना हिपोपोटामस जैसा बहुत पावरफुल है, ठीक है। उसकी ना तो राइनोसोरस वो जो गैंडा होता है उसके जैसी मोटी चमड़ी है कि गोली मारिए फर्क नहीं। लेकिन किंग शेर क्यों है? क्योंकि वो अपने आप को एक ठहराव में लाना जानता है, उसके अंदर वो घबराहट और जल्दबाजी नहीं है, वो ठहरता है, वेट करता है। तो वही चीज उसको किंग बनाती है। तो इसलिए आप अपने अंदर थोड़ा ठहराव लाएंगे तो पंद्रह तारीख आपके लिए बड़ा फायदेमंद होगा। सोलह नवंबर की बात करते हैं। चीजें आपके फेवर में रहेंगी, आप काफी ज्यादा आक्रामक रहेंगे या जोश में रहेंगे ऐसा समझें, और इस जोश को सही तरीके से इस्तेमाल करना आपकी ड्यूटी बनती है। आप जिन चीजों को टारगेट करेंगे वो अचीव हो जाएंगी सोलह तारीख को, इसलिए ध्यान रखिए। सत्रह नवंबर के दिन परिवार के साथ जितना समय बिताएंगे उतना बढ़िया रहेगा। एक छुट्टी वगैरह ले लें तो बहुत अच्छा है, नहीं तो परिवार के साथ एक ऐसा क्वालिटी समय आपका बीतेगा जो आपके लिए यादगार रहेगा। सिचुएशन हर तरफ से आपके फेवर में रहेगी। माइंड को अपने आप को निगेटिव नहीं करना है और आपके कार्य क्षेत्र में, जॉब में या बिजनेस में भी सिचुएशंस आपके फेवर में ही सपोर्ट करेंगी। और अगर परिवार के लिए कुछ करना चाहते थे और उसके लिए कोई दिन ढूंढ रहे थे कि किस दिन करें, तो उसके लिए सत्रह नवंबर सबसे बढ़िया दिन रहेगा। अब बात करते हैं अट्ठारह नवंबर की। अट्ठारह नवंबर एक ऐसा दिन रहेगा जब आप अपने आप को एक ऐसी सिचुएशन में पाएंगे जहां आप थोड़ा फंसे भी हैं और निकले भी हैं। अगर आप थोड़ा सा नेगेटिव होते हैं तो सिचुएशन आपके अगेंस्ट है, आपके विरुद्ध है, लेकिन अगर आप उसी अगेंस्ट सिचुएशन को पॉजिटिवली देखना शुरू करते हैं तो चीजें पलट जाती हैं और सारी चीजें आपके लिए, वो सारी जो मुश्किलें आपके लिए हैं वो रिसोर्सेज बन जाते हैं। तो इस तरह आपको थोड़ा फ्यूचरिस्टिक होना है। जैसे ही आप भविष्य के लिए देखना शुरू करते हैं, जैसे ही आप भविष्य दृष्टा हो जाते हैं, भविष्य दृष्टा मतलब अपने future को देखें कि मैं क्या कर सकता हूं। जैसे वो इंटरव्यूज में जाते हैं ना तो एचआर वाले पूछते हैं कि आफ्टर थ्री इयर्स, आफ्टर फाइव इयर्स आप कहां पर होंगे, और इंटरव्यू देने वाला कैंडिडेट एकदम घबरा जाता है, अरे चार साल के बाद मैं कहां पर होऊंगा, मुझे तो पता ही नहीं कहां पर होऊंगा। अब वो कहता है कि जी आपकी कंपनी में होऊंगा, तो कहते हैं आप तो कैरियर ओरिएंटेड पर्सन ही नहीं है, आप तो एक जगह फंस जाएंगे, फिर हम आपको क्यों हायर करें। और अगर वो कहता है कि मैं एक अच्छी पोजीशन पर होऊंगा तो कहते हैं कि फिर आपको क्यों हायर करें, क्योंकि आप तो छोड़कर भाग जाएंगे। तो ये बड़ा डिप्लोमेटिक क्वेश्चन होता है। इस क्वेश्चन का सबसे सटीक और ईजीएस्ट आंसर ये होता है कि जब वो कहें तो उनको बताइए कि मेरे अपने कुछ प्लान्स हैं और जिनको मैं किसी से शेयर नहीं कर सकता, सीधा। और पूछें क्यों, बोलिए आप पांच साल के बाद कहाँ होंगे, आप बता दीजिए। और जब वो अपने प्लान बताएं तो उनको बताइए बिकॉज आपने अपने प्लान को मुझे बता दिया, इसलिए आप इस प्लान के ऊपर कंसिस्ट नहीं रह पाएंगे, क्योंकि जिस चीज को आप कह देते हैं उस चीज से हल्के हो जाते हैं। अब आपका ये पूरा प्लान खत्म हो गया, उसके दिमाग में कीड़ा डालकर चले आइए। <laughs> 19 नवंबर का दिन, तो 18 तारीख का ये था मामला, इसने कहा अभी पूरा नहीं हुआ। 18 तारीख का मामला ये था कि आप प्लान करें, इस दिन प्लानिंग करना है कि आपको क्या-क्या करना है अपने future को बेहतर करने के लिए, बस इतना ही करना है इस दिन। इस दिन जो ये सब करेंगे प्लानिंग वो बहुत बढ़िया चलेगी। अब बात करते हैं 19 नवंबर की। 19 नवंबर आपका व्यक्तित्व तो मिलनसार रहेगा, सॉफ्टनेस आपकी बनी रहेगी और इस सॉफ्टनेस की वजह से चीजें आपके फेवर में और लोग भी आपके फेवर में रहेंगे। लेकिन चूंकि लोग आपके फेवर में रहेंगे इसलिए आप बड़े गदगद हो सकते हैं और उस गदगद होने में, गदगद मतलब अंदर से बड़े खुश हो सकते हैं, बड़े हैप्पी हो सकते हैं और उस हैप्पीनेस में आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जो आपकी इमेज को खराब करे, तो इस चीज का ध्यान रखना है आपको। दूसरा चीज, सिचुएशन और परिस्थितियां, मतलब सिचुएशन का मतलब ही परिस्थिति होता है, सिचुएशन और वो चीजें जो आपके सिचुएशन को कंट्रोल करती हैं सब आपके नियंत्रण में रहेंगी, इसलिए इस दिन का भरपूर फायदा उठाने का प्रयास करिएगा। प्रेम संबंधों, वैवाहिक जीवन के लिए और पर्सनल रिलेशन के लिए भी ये दिन बहुत बढ़िया जाने वाला है। आपके नए मित्र भी 19 तारीख को बन सकते हैं। किसी नए काम को शुरू करना चाहते हैं तो 20 नवंबर का इस्तेमाल करें, क्योंकि 20 नवंबर एक ऐसा दिन है जो नए कार्यों में आपको सफलता दिलाने के लिए बिल्कुल उद्यत है, बिल्कुल तैयार है। आप अगर एक से ज्यादा चीजों में एक साथ इन्वॉल्व होना चाहते हैं, मल्टीपल कुछ करना चाहते हैं, कभी-कभी करते हैं लोग, तो उसके लिए भी 20 तारीख सपोर्ट करेगी। और अगर सिंगल कुछ करना चाहते हैं, मतलब कोई एक प्लान पर काम करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये दिन सपोर्टिव है। इस दिन आपको किसी बड़े रहस्य के बारे में जानकारी भी मिल सकती है, तो उसे जानकर चुप रहना आपका परम कर्तव्य है, इसका ध्यान रखिएगा। तो मिथुन राशि, यह था आपके लिए राशिफल 14 से 20 नवंबर के लिए। चौथी राशि लेते हैं कर्क राशि यानी कैंसर। कर्क राशि 14 नवंबर का दिन आपके लिए ऐसा होगा जब आप एक पेशोपेश वाली कंडीशन का सामना करेंगे। आपको समझ में नहीं आएगा कि इस कंडीशन में आपको अपना एफर्ट लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, लेकिन एक्चुअली आपको अपने एफर्ट को लगाने की जरूरत है। आप सफलता के बारे में ना सोचें, future में क्या होगा इसके बारे में ना सोचें। आप ये मानकर चलें इस दिन कि जो आप कर रहे हैं ये आपका कर्म है और इसका फल देना ईश्वर का काम है। तो आपके लिए आसानी ज़्यादा हो जाएगी इस दिन को मैनेज करने में। 15 नवंबर के दिन आप अपने आर्थिक क्षेत्रों के मामले में कोई ऐसी प्लानिंग कर सकते हैं जो बड़ी बचकानी सी हो। प्लानिंग खराब नहीं है, उसके ऊपर थोड़ा मेहनत और काम करने की ज़रूरत है। तो वैसे भी आप इस दिन अपने प्लान के ऊपर अगर काम करेंगे तो वो डिले हो जाएगा, एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे, तो परेशान ना हो, लेकिन फिर भी अपने प्लान पर बारीकी से सोचना आपको जरूर चाहिए। आपसे छोटी उम्र के जो लोग हैं उनको आप प्रभावित कर पाएंगे, इस चीज का ध्यान रखें, लेकिन आपसे बड़ी उम्र के लोग आपको प्रभावित कर कर अपना काम निकाल ले सकते हैं, इसलिए सावधान रहने की भी जरूरत है। 16 नवंबर के दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में पूर्णता तो नहीं आएगी, कंप्लीट कंप्लीटनेस तो नहीं आएगी, लेकिन फिर भी आप सराहे जाएंगे, आपकी तारीफ हो सकती है। आप इस दिन थोड़े जल्दबाज रहेंगे और जल्दीबाजी की वजह से कुछ एक काम खराब कर सकते हैं, लेकिन अगर आप जल्दीबाजी ना करें और थोड़ा संतुलित व्यवहार रखने का प्रयास करें तो चीजें आपके पक्ष में मूव हो जाएंगी। ध्यान इस दिन इस चीज का भी रखना है कि आपके द्वारा किए गए कार्यों को आप कैजुअल वे में लेकर चले, बहुत सीरियस नहीं लेना, क्योंकि बहुत सीरियस लेंगे और आपका काम नहीं होगा तो बड़े नाराज हो जाएंगे या बड़े उदास हो जाएंगे, और दूसरों को एडवाइस नहीं करनी। नए प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। अगर आपका लव रिलेशन या आपकी शादी अभी हाल ही में हुई है तो ये दिन आपके लिए बड़ा फायदेमंद और बड़ा बढ़िया प्रभावकारी रहने वाला है। 17 नवंबर आपको एक अवसाद की कंडीशन तक ले जा सकता है। माइनर डिप्रेशन आपको फील हो सकता है और इस डिप्रेशन की वजह आप समझ नहीं पाएंगे ऐसा क्यों हो रहा है। इस दिन आप जो भी प्लान करते हैं या जो भी सोचते हैं, आपको लगेगा कि आपके प्लान में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स हैं। आप अपने आप को सबकॉन्शियसली बहुत ज्यादा डिप्रेस फील कर सकते हैं, लेकिन कॉन्शियसली आपको पता होगा कि डिप्रेशन इतना नहीं है। तो आपके दो मन के बीच में, दोनों माइंड्स के बीच में ये जो टकराव की स्थिति है, इसका सामना आपको 17 तारीख को करना पड़ सकता है। इससे बचने का सबसे आसान तरीका यह है कि इस दिन को चुपचाप निकलने दें, शांत बने रहें, बहुत हलचल ना करें, बड़े निर्णय निर्णय ना लें <clears throat> बड़े निर्णय ना लें और इस दिन आ, किसी भी पर्सन को किसी चीज के लिए प्रॉमिस ना करें। अब बात करते हैं 18 तारीख की। 18 नवंबर आपके लिए ऐसा दिन होगा जब चीजें आपके पक्ष में बैलेंस्ड वे में मूव हो जाएंगी। अगर कोई चीज आपके विरोध में चल रही है तो वो विरोध भी आपके फेवर में आ जाएगा, लेकिन आप धैर्य रखेंगे तभी। आप इस दिन किसी दूसरे का बुरा करने का ना सोचें, ना तो किसी दूसरे व्यक्ति को प्रभावित करने का सोचें, अपने आप में रहें। जितना ज्यादा आप स्वयं में केंद्रित रहेंगे, चीजें उतना आपके फेवर में रहेंगी। इन सब चीजों के अलावा ये दिन आपके लिए भाग्यकारी रहेगा, तो सिचुएशन, परिस्थितियां ऑटोमेटिकली आपके फेवर में मूव ऑन होनी शुरू हो जाएंगी।
19 नवंबर का दिन आपको काफी एनर्जेटिक बनाए रखेगा। किसी नई शुरुआत करने के लिए 19 तारीख सबसे बढ़िया दिन रहेगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों की वजह से लोग आपकी सम्मान भी करेंगे, आपके सम्मान में वृद्धि होगी, लेकिन परिवार में आपकी बातों को समझा जाएगा, इसको लेकर थोड़ा डाउट है, तो इसलिए परिवार को ज्यादा मतलब दिल पे ना लगाएं, इस चीज का ध्यान रखें। आर्थिक मामलों में या व्यापारिक मामलों में आपके द्वारा उठाए गए कदम सही साबित हो सकते हैं। 20 नवंबर का दिन ट्रायंगुलर सिचुएशंस में सफलता दिलाता है। धन के मामलों में किए गए कार्यों में सफलता दिलाता है। पिछले समय में कुछ आपने कर रखा था जिसका प्रभाव आपको अब मिले, ऐसा भी हो सकता है। लोग आपकी रिस्पेक्ट भी करेंगे, लोग आपकी तरफ मुड़ेंगे, झुकेंगे भी, लेकिन आपको भी अपने ईगो को बहुत हद तक मैनेज करके रखने की जरूरत है। ज़्यादा ज़्यादा ईगोइस्ट होंगे तो प्रॉब्लम होगी, तो इसलिए अपने आप को थोड़ा कंट्रोल्ड वे में रखने का प्रयास करें। तो कर्क राशि, यह था आपके लिए राशिफल 14 नवंबर से लेकर के 20 नवंबर तक का। पांचवी राशि लेते हैं लियो यानी सिंह राशि। सिंह राशि 14 नवंबर का जो दिन है <laughs> हंस इसलिए रहा हूं कि ये दिन बुरा बिल्कुल भी नहीं है, कोई समस्या भी नहीं है, लेकिन अगर आपने सोच लिया तो बहुत बड़ी समस्या है। जैसे सपोज करिए आपकी जेब में 100 रुपए हों और कोई चीज 100 रुपए की ही हो, लेकिन आपकी जेब में जो 100 रुपए हैं वो 100 रुपए इस तरह के हैं जो उस कंट्री में या उस सिचुएशन में नहीं एक्सेप्ट करा जाएगा। तो आपके पास पैसे तो हैं लेकिन लिए नहीं जाएंगे। जैसे मतलब कि आपने कभी फोन में आपके वॉलेट होता है ना, पैसे हैं और आप किसी शॉप पे गए, आपको कुछ लेना है और आप उसने बताया कि जी हम तो केवल कैश लेते हैं, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन का कोई ऑप्शन नहीं है। तो पैसे तो हैं बट कुछ खरीद नहीं सकते। मीन्स सोल्यूशन है बट उस सोल्यूशन को यूज नहीं कर सकते। ये वाली जो सिचुएशन है इसमें आप जाकर के अटक सकते हैं। अगर ये अटकना हो जाता है तो आप सावधान रहें, क्योंकि आपकी एक गलती आपको बहुत बड़ी मुसीबत में भी डाल सकती है। ठीक है, आप उस सिचुएशन को टालने की कोशिश करें कि ठीक है कोई बात नहीं, अगर ऐसी सिचुएशन है तो फिर मुझे इस सिचुएशन के साथ अपने आप को सिंक नहीं करना, डूब नहीं जाना। मतलब पानी है ना तो उसमें डूबना नहीं, वो, वो प्रॉब्लम को पानी समझिए। तो आपको किनारे से निकल जाना है कि कोई बात नहीं है, आपका 100 रुपए का सामान आपको नहीं खरीदना या वो नहीं लेना, आपको नहीं मिल सकता उस शॉप पे सामान, कोई बात नहीं, मैं फिर कभी ले लूंगा, 2 दिन बाद, एक हफ्ते बाद ले लूंगा, चले जाइए। मीन्स सिचुएशन को थोड़ा समय के लिए टाल दीजिए, 2-4 दिनों के लिए, क्योंकि सेकेंड डे 15 तारीख आपके लिए बहुत बढ़िया नहीं है। 15 तारीख आपके लिए ऐसा होगा जब अचानक से समस्या आपके सामने सिर उठाकर खड़ी हो जाए, लेकिन वो समस्या भी बड़ी मैनेजेबल ही होगी अगर आप उस प्रॉब्लम को फेस करने का सिर्फ हिम्मत कर लेते हैं कि ठीक है अगर प्रॉब्लम है तो I will face it and I will manage it. पहली ये सोच आ जाए, जैसे ही ये सोच आती है आप उसको एक्चुअली मैनेज कर ले जाएंगे।
इन चीज़ों के अलावा रिलेशनशिप के मामले में रिवाइवल भी हो सकता है, रीयूनियन के भी चांसेस हैं, रिकंसलेशन के भी चांसेस हैं। और अगर कोई सिचुएशन आपका आखिरी सतह पर खड़ा हुआ था और उस सिचुएशन, उस रिलेशन को फिर वापस अपनी ओर लाना है तो ये भी पॉसिबल है। 16 नवंबर का जो दिन होगा ये आपके लिए दूसरों पर भरोसा ना करने का दिन होगा। जैसा मैंने 14 तारीख वाले में बताया ना लास्ट में कि अगले कुछ दिनों के लिए चीजें टाल दे, क्योंकि मुझे वहां पर ये इंट्यूशन हो गया था कि अगले कुछ दिन आपके बहुत बेहतर नहीं जाएंगे सिंह राशि। तो आप चीजों को कुछ आ, ऐसा समझें कि 16 तारीख को आपको दूसरों पर भरोसा नहीं करना, जो काम आप खुद मैनेज कर सकते हैं उसे खुद ही करें। घर के पर्दे आप खुद बदल सकते हैं तो खुद ही बदलें, घर के किसी मेंबर को ना दे बदलने के लिए, आपके पर्दे फट सकते हैं। क्यों? क्योंकि पता नहीं हो सकता है वो स्टूल लेकर के गिर पड़े उसी पर्दे के ऊपर और पर्दा फट जाए, या वो गलत ढंग से लगा दे, कुछ भी हो सकता है। तो खुद को परेशानी में फंसाने की बजाय सिचुएशन का सामना खुद करें, उसे रिजॉल्व खुद करने का प्रयास करें, क्योंकि आप ज्यादा बेटर वे में काम कर सकते हैं। इन चीजों के अलावा चलिए अभी बताता हूं वो। इन चीजों के अलावा लीगल मामलों में होशियारी बरतें और लेन देन के मामलों में भी सावधान रहना है। आपको 14, 15, 16 इन तीन दिनों में अपने लव रिलेशन के मामले में बहुत सतर्कता बरतनी है। कोशिश करें कि अगर आप अनमैरिड लव रिलेशनशिप में हैं और कोर्टशिप चल रही है, कभी कभी मिलते हैं, फोन पर बात करते हैं, घंटे घंटे भर बात करते हैं, तो थोड़ा बातचीत कम करें, झगड़ा होने की संभावना तीनों दिनों में बनी है। और अगर मुलाकात को टाल देंगे इन तीन दिनों में तो बहुत बढ़िया रहेगा। लव रिलेशन के अलावा <laughs> वैवाहिक जीवन वालों के लिए थोड़ा गुस्सा गुस्सी वाली सिचुएशन हो सकती है, इसके अलावा कोई प्रॉब्लम नहीं है। 17 नवंबर की बात करते हैं। 17 नवंबर बढ़िया दिन रहेगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में सफलता मिल सकती है आपको, लेकिन ये जो सफलता है ये पॉसिबिलिटीज पर जा रही है। जितना बढ़िया आपका प्रदर्शन होगा, का, मतलब आपका काम होगा, आपके कर्म होंगे, उतनी बढ़िया सफलता मिलेगी, ये उस पर डिपेंड करेगी। इन चीजों के अलावा आपको कोई भूमिका मिल सकती है, मीन्स कोई जिम्मेदारी का काम आपको मिल सकता है। तो जिम्मेदारी का काम अगर आपको ऑफिस में, घर में, दुकान में, बिजनेस में मिलता है या आपको लेना पड़ जाता है तो उसे भी समझदारी से ही चूज करें, उसमें जल्दबाजी ना करें, ठीक है। अपनी फीलिंग्स को अपने पास रखें, दिन बहुत बढ़िया है, लेकिन आप अपनी फीलिंग अगर दूसरों को शेयर करेंगे तो लोग आपके बारे में गलत इंटेंशन भी बना सकते हैं। 18 नवंबर के दिन चीजें बहुत बहुत बढ़िया रहेंगी। ट्रायंगुलर सिचुएशन में चीजें आपके फेवर में आएंगी। प्रेम संबंधों और वैवाहिक जीवन में सब कुछ आपके लिए ठीक ठाक चलेगा। व्यक्तिगत संबंधों और मित्रवत संबंधों में चीजें बढ़िया चलेंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों के साथ सेलिब्रेशन या एक पार्टी जैसा माहौल बनना पॉसिबल है। नए प्रेम संबंधों का भी बनना हो सकता है। आप अगर शादी के लायक हैं, योग्य हो गए, आपकी एज उतनी है, तो आपकी शादी पर चर्चाएं भी घर में चल सकती हैं। और कुल मिलाकर ये दिन आपके फेवर में रहेगा, कोई समस्या नहीं है।
19 नवंबर का जो दिन है ये आपको सिचुएशंस में टैकल करने के लिए प्रेरणा देता है। मींस जो प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में चल रही हैं उनके बारे में फिर से सोचें, क्या आपने सारी दुनिया का बोझ उठा रखा है? अगर हाँ तो उसे कम करिए, ठीक है। सारी दुनिया मतलब आपके लिए तो सारी दुनिया ही है ना, तो उस चीज को थोड़ा कम करने का प्रयास करें। दूसरे लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरने से ज्यादा बेहतर होता है कि आप अपनी उम्मीदों पर खरा उतरें। दूसरों की उम्मीदों के हिसाब से तो बहुत चल लिए, अपनी उम्मीदों के हिसाब से कब चलेंगे? तो ये शुरू करिए। ये दिन आपको इसी चीज के लिए प्रेरणा देता है, इसका ध्यान रखिए। 20 नवंबर, देखिए, एक इन्फ्लुएंसर पर्सन आपको अगर गलत वे में इन्फ्लुएंस कर दे तो आप कुछ गलत भी कर सकते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। इसलिए सावधान रहने की बहुत जरूरत है। कोशिश ये करें कि लोगों की बातों को सुन करके भी डिसीजन आप खुद अपने लें, दूसरों के डिसीजंस पर एज इट इज ना चले जाएं। दूसरा, आपके कुछ ऐसे आइडियाज और विचार हो सकते हैं जिस पर अगर आप सही तरीके से मेहनत करें और काम करें, अपने आइडिया को सही करें, प्लान को बिल्कुल फुल प्रूफ बनाने की कोशिश करें, तो future में आपका एक और अर्निंग सोर्स खुल सकता है लाइफ में। तो सिंह राशि, यह था आपके लिए राशिफल 14 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक का। छठवीं राशि लेते हैं कन्या यानी वर्गो। कन्या राशि आपके लिए 14 नवंबर का दिन बढ़िया रहेगा। सिचुएशंस आपके फेवर में रहेंगी। जिन कार्यों को आप करने की कोशिश करेंगे उन कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। घर परिवार और समाज में आपकी रिस्पेक्ट बनी रहेगी। 15 नवंबर को थोड़ा सावधान रहें। आप अपनी इमेज को बनाने के लिए अगर कोई प्रयास करते हैं 15 तारीख को, तो आपको थोड़ा सतर्क रहने की जरूरत है। दिखावा आपके लिए नुकसानदेह होगा, तो ऐसे काम को हाथ में बिल्कुल ना दें जिसमें आपकी एफिशिएंसी नहीं है। दिखावे के लिए कोई काम नहीं करना। इस दिन आपके द्वारा उठाए गए कदम आपके future को भी डिफाइन करेंगे, इसलिए सावधान भी रहें। अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं, लर्निंग करना चाहते हैं, तो उसके लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा। 16 नवंबर का दिन आपको एक दुविधा की कंडीशन में डाल सकता है, जब आप सोचें कि आपको किस ओर झुकाव रखना चाहिए, क्या डिसीजन लाइफ में लेना चाहिए। अगर ऐसा मामला आता है तो आपको निष्पक्ष होकर के निर्णय लेने की जरूरत है। सोच लीजिएगा कि मेरा फायदा इसमें, मेरा नुकसान इसमें, और निष्पक्षता में जाएं तो ये बीच का मार्ग है जो निष्पक्ष है, जिसमें कोई आ, फेवर नहीं है, कोई बायसनेस नहीं है। बायस मतलब आ, पक्षपात होता है, तो जिसमें कोई पक्षपात ना हो, कोई बायसनेस ना हो, उसी डिसीजन के साथ आप जाएं। ये पहला काम आपको करना है। दूसरा, आपका अपना जो एक क्राइटेरिया आपने बनाया है उससे बाहर जाकर भी कुछ काम करने की जरूरत पड़ सकती है, तो ना हेजिटेट होना है, ना खुद को रोकना है। 17 नवंबर बहुत बढ़िया दिन रहेगा। सम्मान में वृद्धि दिखाता है ये दिन। लोग आपके बारे में अच्छी और प्यारी बातें कर सकते हैं, आपके पीठ पीछे भी। अगर आपको ऐसा पता चलता है तो उसे चलने दें, उसके बारे में क्यूरियस ना दिखें कि आपको जानना है कि अरे मेरी पीठ पीछे क्या बात हो रही थी, हो रही थी होने दीजिए, ठीक है।
अच्छी बातें हो रही थी, आपको पता चले, न्यूट्रल रहिए, ठीक है, thank you very much, आपने बताया कि मेरे बारे में अच्छी बात हो रही थी, ऐसे जवाब दीजिए। कोई कहे आपकी बिचिंग हो रही थी तो उसको बताइए कि कोई बात नहीं, बिचिंग भी लोग करते हैं, उनका अधिकार है, कर रहे हैं तो करने दीजिए। आप बिल्कुल न्यूट्रल रहिए, जितना न्यूट्रल रहेंगे उतनी इमेज आपकी बनेगी। अच्छा, इन चीजों के अलावा किसी कार्य में हाथ डालते हैं तो सफलता जरूर मिलेगी। 18 नवंबर थोड़ा सा अलग दिन रहेगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में सतर्कता यदि आपने नहीं बरती तो सिचुएशन आपके फेवर से निकल जाएगी। अगर आप चीजों को मैनेज करने की बजाय उन्हें मोल्ड करेंगे, मोड़ेंगे, तो और समस्याएं पैदा होंगी। इसलिए चीजों को सीधे सीधे मैनेज करें, लाग लपेट वाली सिचुएशन ना लाएं। आप कई मामलों में अपने द्वारा ही बुने जाल में फंसते से नजर आएंगे। कई बार आपको लगेगा कि इस सिचुएशन के कर्ता धर्ता ही आप हैं, जिस सिचुएशन में आकर आप उलझ गए हैं। चूंकि कर्ता धर्ता आप हैं तो आप उससे अपने आप को निकाल सकते हैं। जो रायता आपने फैलाया है उसे समेट भी आप सकते हैं। बस आपको विश्वास होना चाहिए कि हाँ, मैं अपने फैलाए रायते को समेट लूंगा। ये रायता वाला एग्जाम्पल बड़ा बढ़िया होता है। अब बात करते हैं 19 तारीख की। 19 नवंबर का जो दिन है आपको भीतर की ओर खींचेगा। चीजें मतलब आपकी अपनी जो क्वालिटीज हैं, आपकी जो अपनी एनर्जी है, ये सब आप अपने आप से बाहर ना ले जाएं, दूसरों को ना पता चले। मन आपका ऐसा हो जाएगा कि आपको लगेगा कि अभी मुझे बहुत क्लोज हो जाना है अपने आप, और ये जो क्लोजनेस है ये आपको आगे बढ़ने से रोक देगी। आपको खुद को अनलॉक करना होगा, ठीक है। ये बिल्कुल वैसा है जैसे कोई आपको जंजीरों में बांध के ताला मार दे, तो आपको क्या करना है, उस जंजीर को तोड़ करके अपने आप को बाहर निकालना है। लेकिन वो याहू वाला गाना नहीं गाना है कि चाहे कोई जंगली कहे कहता रहे। आपको समझदारी से काम करना है। समझदारी से कैसे काम करेंगे? सिचुएशन को ऑब्जर्व करें और ये सोचें कि इस सिचुएशन में मेरे लिए क्या करना उचित है और क्या करना उचित नहीं है। जब आप इस तरह से सोचेंगे, फायदा नहीं सोचना, उचित और अनुचित का सोचना है, उचित और अनुचित में से एक को चुनना। तो जब आप ये सब सोच लेंगे तो उचित क्या है, सही क्या है, वो आप जरूर कर लेंगे। उचित का मतलब होता है जस्टिफाइड। अब बात करते हैं 20 तारीख की। 20 नवंबर का दिन जीवन में संतुलन को वापस लाएगा, जो इस हफ्ते आपको 18 तारीख को नहीं मिलेगी। तो 18 तारीख का असंतुलन जो है वो 19 तारीख तक परिलक्षित हो रहा है और वो संतुलन आपको 20 तारीख को वापस मिल जाएगा। लेकिन आपके मन के बदलते हुए भावों को किसी से शेयर नहीं करना है। आपको अपने आप को खुद से ये फील कराना है कि हाँ, आप इंप्रूव हुए हैं पहले से ज्यादा, और इस तरह की सिचुएशन जो पास्ट में गई है उसे बढ़िया तरीके से मैनेज कर ले जाएंगे। जितना ज्यादा आपका माइंडसेट आप अपने कंट्रोल में रखेंगे, चीजें उतनी आपके फेवर में होंगी। अदरवाइज अगर आप नहीं रखते हैं तो ऑटोमेटिकली भी आपके जीवन में बैलेंस बन जाएगा। तो कन्या राशि, यह था आपका राशिफल 14 नवंबर से लेकर के 20 नवंबर तक के लिए। सातवीं राशि लेते हैं तुला राशि यानी लिब्रा।
तो तुला राशि 14 नवंबर का दिन आपके लिए बढ़िया रहेगा। अगर आप किसी सिचुएशन में हैं और वहां से मूव ऑन करना चाहते हैं तो इसके लिए यह दिन बहुत हेल्प करेगा। सिचुएशन कोई भी हो, मतलब प्रेम संबंधों से लेकर घरेलू प्रॉब्लम से लेकर के आपके आर्थिक समस्या से लेकर के किसी मुसीबत में फंसने तक की सिचुएशन तक अगर आप मूव ऑन करना चाहते हैं तो ये दिन इसमें पूरी हेल्प कर रहा है आपकी। इन चीजों के अलावा आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज बढ़ेंगी, लेकिन लोगों को ज्ञान देने का काम बिल्कुल नहीं करना है। लीडर का मतलब होता है अपने आप में थोड़ा सा स्थिर। 15 नवंबर आपके लिए दिन बढ़िया रहने वाला है। आप काफी नपे तुले व्यवहार वाले व्यक्ति इस दिन रहेंगे और उम्मीद ऐसी करेंगे कि लोगों का व्यवहार भी बड़ा नपा तुला आए और जब वो नहीं आएगा तो खिन्न हो जाएंगे, मन उदास हो जाएगा। अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। किसी काम को, किसी नैतिक कार्य को, नैतिक मीन्स मोरल वाले काम को अगर करना चाहते हैं तो उसके लिए 15 तारीख सबसे बढ़िया रहेगा। और अगर कोई अनैतिक कार्य करना है, अनैतिक मतलब इमोरल, जैसे वो, अब इसको मैं कैसे बोलूं, जैसे रिश्वत लेना <laughs> अनैतिक कार्य है, ठीक है, तो उस तरह के कामों के लिए ये दिन बिल्कुल बढ़िया नहीं है, फंसने की बुरी तरह से संभावना है, ठीक है, तो इसका ध्यान रखिएगा। मतलब मुझे ये भी बताना पड़ जाता है। 16 नवंबर का जो दिन है ये आपके लिए थोड़ा सा मुसीबतों का बायस होगा अगर आप दूसरों की मदद करने को तत्पर हो जाते हैं तो, और अगर अपने मदद करते हैं खुद की तो आप अपनी समस्या से तो निकल जाएंगे, लेकिन आपका जो प्यारा सा सुंदर सा दिल है वो कहेगा कि अरे ये लोग भी फंसे, इनको भी निकालो, और इनको भी निकालो के चक्कर में आपकी भी मुसीबत शुरू हो जाएगी। लोग अगर अपनी समस्याएं आपसे शेयर करते हैं तो इस दिन थोड़ा कैजुअल बिहेव में आ जाएं। मान के चलें कि लोग तो समस्या में होते ही हैं, और जब लोग आपको अपनी प्रॉब्लम बताते हैं तो आप उनकी प्रॉब्लम को सुने एक लिसनर की तरह, उनकी प्रॉब्लम पर एडवाइस ना दें, उनकी प्रॉब्लम को खुद रिजॉल्व करने की कोशिश ना करें, तो आपके लिए दिन बढ़िया रहेगा। 17 नवंबर का जो दिन है ये आपके अंदर थोड़ी रूडनेस भर देगा, थोड़ी नाराजगी आपके अंदर रहेगी, आक्रामकता और पैशन भी रहेगा। इस दिन अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए किसी भी कीमत पर आगे बढ़ने को मन आपका तैयार होगा, ये बहुत बढ़िया बात है और बिल्कुल आगे बढ़िए, दूसरों की परवाह करने की जरूरत नहीं है। <clears throat> 18 नवंबर के दिन थोड़ी चैलेंजेस आपके सामने आ सकते हैं, लेकिन इन चैलेंजेस से घबराकर पीछे बिल्कुल नहीं हटना है, इन चैलेंजेस का सामना करना है। और बल्कि आपको अगर चैलेंज मिलता है तो आपको कहना ठीक है, I am ready for the challenge. जैसे ही आप कहेंगे I am ready for the challenge, 50% लड़ाई आप जीत चुके, बस बाकी की 50% जीतनी आपके लिए आसान होगी। कॉन्फिडेंस रखिए, सचमुच आसान होगी, करके देख लीजिएगा।
19 नवंबर का जो दिन है ये काफी ऊर्जा से भरा रहेगा, किसी नई शुरुआत के लिए चीजें अच्छी रहेंगी, लेकिन इस ऊर्जा का अगर गलत इस्तेमाल कर लिया, ऊर्जा का गलत इस्तेमाल क्या होता है, खुद पर ओवर कॉन्फिडेंट होना। ओवर कॉन्फिडेंट अगर हो जाते हैं तो आपके लिए मुसीबत हो जाएगी। तो ओवर कॉन्फिडेंट आपको नहीं होना है, कॉन्फिडेंट रहना है, तभी चीजें आपके पक्ष में चलेंगी। 20 नवंबर के दिन आप काफी जोश वाले रहेंगे, यानी कि जो 19 तारीख का पैशन है, जोश है, आपकी एनर्जी है, वो 20 तारीख तक कैरी फॉरवर्ड हो रही है। अब जब ये 20 तारीख तक कैरी फॉरवर्ड हो रही है तो 20 तारीख को आप बिल्कुल केंद्रित हो चुके होंगे, सेंट्रलाइज हो चुके होंगे कि आपको क्या करना है, अपनी एनर्जी को कहाँ यूज करना है, और बिल्कुल उसे यूज करने में समय को लगाइए, क्योंकि जितना ज्यादा आप अपनी एनर्जी को यूज करने की कोशिश करेंगे सही चीजों में, उतना आपको बेनिफिट मिलता चला जाएगा। तो लिब्रास तुला राशि, यह था आपका राशिफल 14 से 20 नवंबर तक के लिए। आठवीं राशि लेते हैं स्कॉर्पियो यानी वृश्चिक राशि। स्कॉर्पियोज आपके लिए 14 नवंबर बढ़िया दिन रहेगा। आर्थिक मामलों में सफलता दिखाता है, पारिवारिक मामलों में आपकी रिस्पेक्ट बढ़ेगी और सोसाइटी के मामलों में, सामाजिक मामलों में आपके लिए यह नपा तुला दिन रहेगा। वैवाहिक संबंधों और प्रेम संबंधों में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आनी है। 15 नवंबर का जो दिन है ये भी बढ़िया रहेगा। इस दिन आपके सम्मान में वृद्धि होगी। अहंकार थोड़ा बढ़ सकता है, उसे नीचे रखिएगा, क्योंकि अहंकार बढ़ने के साथ साथ, सम्मान के साथ साथ अगर अहंकार बढ़ा तो वो जो मिला सम्मान है वो खो जाएगा। किसी नए काम को शुरू करना चाहते हैं तो ये बहुत अच्छा दिन है, और अगर किसी चलते हुए काम को और तेजी से आगे बढ़ाना चाहते हैं, धक्का मारना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। 16 तारीख आपके लिए परिवर्तन का दिन होगा, जब छोटे मोटे परिवर्तन आपके जीवन में हो सकते हैं, लेकिन इसलिए होंगे क्योंकि ईश्वर का सीधा प्रसाद और सीधी कृपा आपके ऊपर बरस रही होगी, और चूंकि ईश्वर की कृपा सीधी आपके ऊपर बरस रही होगी, इसलिए ईश्वर का फोकस बिल्कुल आप पर बना होगा, और जब ईश्वर का फोकस आप पर बना होगा तो आपके अच्छे बुरे कामों के प्रति अवेयरनेस उनकी ज्यादा होती है। तो गड़बड़ अगर करेंगे, समझिए ना, टीचर को तो पता है कि आप कितने शैतान बच्चे हैं, टीचर की गैरहाजिरी में शैतानी करते हैं तो पनिशमेंट शायद न मिले, लेकिन उसकी प्रेजेंस में शैतानी करते हैं तो छड़ी से मार तो पड़ ही जाएगी। तो इसलिए 16 तारीख को जानबूझकर कोई अनैतिक कार्य ना करें, किसी को धोखाधड़ी में ना डालें, ठीक है, वरना उसी दिन आपको कर्म का फल मिलेगा, ज्यादा समय नहीं लगेगा, तुरंत कर्म बाई बैक हो जाएगा। वो यूट्यूब पे वीडियोस आते हैं ना, तुरंत कर्म मिल जाता है, तो वो ऐसे ही दिन होते हैं। उनको अभी किया आपने, इधर गड़बड़ करी और उधर से आपको मिल गया तुरंत, ज्यादा देर नहीं लगनी। 17 नवंबर बढ़िया दिन रहेगा, काफी ज्यादा सॉफ्टनेस आपके अंदर रहेगी। इस दिन महिलाओं का सम्मान आपको जरूर करना है। देखिए मैं एक बात बता दूं, मैं महिला और पुरुष में भेद नहीं करता, मेरा मानना है कि दोनों में इक्वालिटी होनी चाहिए।
मैं दिल्ली में रहता हूं, बल्कि मेरा तो मानना यह है कि हमारी मेट्रो में एक पूरा कंपार्टमेंट पुरुषों का होना चाहिए और उस पर बोर्ड पे लिखा होना चाहिए कि महिलाओं के घुसने पे चालान हो जाएगा, तभी तो इक्वालिटी आएगी ना। लड़कियों का डब्बा है, लड़कों का डब्बा है ही नहीं, तो मेरा तो यह मानना है। लेकिन यहां जो कार्ड कहता है महिलाओं का सम्मान करना है, तो इसमें आप महिला हैं तो आपको भी ये सम्मान करना है, क्योंकि ये कार्ड फेमिनिन है, फेमिनिन का सम्मान करना है। आप पुरुष हैं तो भी करिए, महिला हैं तो भी करिए। ये नहीं कि आप महिला हैं तो आपको छूट है, नहीं, छूट नहीं है, क्योंकि Tarot कार्ड्स में बहुत इक्वालिटी है, ठीक है। जैसे हमारी जो ये जो समाज हमारा है, इसमें अगर आप देखें तो क्रिश्चियनिटी में पोप होते हैं जिनको हम सर्वोच्च पादरी मानते हैं, उनकी काउंटर पार्ट कोई फीमेल नहीं है। लेकिन Tarot कार्ड में हायरोफेंट सर्वोच्च हैं जिनको हम पोप कहेंगे। Tarot कार्ड में कुछ डेस्क में उनको द पोप लिखा जाता है और, और द हाई प्रीस्टेस एक कार्ड होता है जिसको कुछ Tarot कार्ड Tarot डेस्क में द लेडी पोप भी लिखा जाता है, तो वो उनकी काउंटर पार्ट है। लेकिन हमारी सामाजिक दुनिया में नहीं है, वहां पर इनइक्वालिटी बनी है, बट कार्ड्स में इक्वालिटी पूरी है। तो आप महिला हैं पुरुष हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको दूसरी महिलाओं का सम्मान करना है। अगर उनसे आपका मतभेद हो जाता है या आप उनको पसंद नहीं करते तो हट जाइए, उन्हें बता दीजिए कि हमारी आपकी नहीं जम रही, I am so sorry, but उनका अपमान ना करिए। अपमान ना करने में उनके खिलाफ बिचिंग भी नहीं करनी, गॉसिपिंग भी नहीं करनी, किसी दूसरे को जाकर नहीं बताना कि she is very dot dot dot, तो <laughs> इसका ध्यान रखिए। इन चीजों के अलावा ये तो हो गया। इसके अलावा ईश्वर के प्रति आपका रुझान बढ़ेगा, थोड़ा स्पिरिचुअल रहेंगे, कुछ स्पिरिचुअल एक्सरसाइजेस या कुछ साहित्यों का अध्ययन भी कर सकते हैं। मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में यानी भौतिक जगत में आप जिस कार्य को हाथ में लेंगे सफलता आपको इस दिन जरूर मिलेगी। 17 तारीख को 18 नवंबर का जो दिन है, 18 नवंबर के दिन चीजें आपके पक्ष में मूव हो सकती हैं अगर आप मूव कर देते हैं तो। मूव कर देते हैं मतलब ये कार्ड यहां रखा है, अब मैं कहूं ये कार्ड ऊपर उठ के आए तो नहीं आ सकता, मुझे इसे उठाना होगा और ऊपर लाना होगा, तब ये कार्ड ऊपर आ सकता है। तो मींस आप करेंगे तो हो जाएगा। जो भी चीजें अगर आपको ऑकवर्ड लगती हैं, परेशानी लगती है या लगता है शायद आपसे नहीं होगा, उसे करके देखिए, उस चीज में सफलता आपको मिल जाएगी, क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी बन रही है। इसके अलावा 18 नवंबर का दिन अपनी आदतों में सुधार करने या नई आदतों को डालने के लिए भी मददगार साबित होगा। और वृश्चिक राशि 19 नवंबर का जो दिन है, द्विपक्षीय मामलों में संतुलित व्यवहार के साथ सफलता दिखाता है। साइमल्टेनियसली दो सिचुएशंस को आप मैनेज कर सकते हैं। साइमल्टेनियसली का मतलब होता है एक साथ दो सिचुएशंस को मैनेज कर सकते हैं, लेकिन वो दो सिचुएशंस लव रिलेशनशिप नहीं होने चाहिए। एक साथ दो लव रिलेशनशिप, दो गर्लफ्रेंड, दो बॉयफ्रेंड को नहीं घुमा पाएंगे। अगर हैं तो 19 तारीख को एक के साथ ही इन्वॉल्व रहें, दूसरे के साथ इन्वॉल्व ना रहें, बड़ी मुसीबत आपके सामने हो जाएगी। इन चीजों के अलावा धन के मामले में और आर्थिक मामलों में लिए गए निर्णय आपके पक्ष में होंगे और आपके लिए फायदेमंद होंगे।
20 नवंबर के दिन आप दिखावे की स्थिति में ना आए, क्योंकि दिखावा आपके लिए फायदेमंद नहीं होगा। जितना ज्यादा आप अपने आप में स्थिरता रखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि बड़ा बचपना इस दिन आपके अंदर रहेगा, तो कोशिश करेंगे वो आपके लिए ठीक है। आपका बचपना आपके लिए फायदेमंद इस दिन नहीं होगा, लेकिन अगर कुछ सीखना चाहते हैं, लर्निंग करना चाहते हैं, तो ये दिन इसमें पूरा सपोर्ट कर रहा है। दूसरे लोगों के इन्फ्लुएंस से खुद को बचा करके रखिएगा 20 तारीख को। तो वृश्चिक राशि, यह था आपके लिए राशिफल 14 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक का। नवी राशि लेते हैं धनु यानी सजिटेरियस। धनु राशि 14 नवंबर का दिन आपके लिए थोड़ा सा मुश्किलों का सबब हो सकता है। दूसरों पर भरोसा करना भारी पड़ सकता है। लीगल मामलों में सावधान रहें। पैसों के लेन देन में भी सावधानी बरतनी अपेक्षित है। <clears throat> अपेक्षित मतलब जरूरी है, मतलब आपसे उम्मीद की जा रही है कि आप ऐसा करेंगे। <laughs> अपेक्षित बड़ा हिंदी शब्द है। अब 15 तारीख की बात करें, 15 नवंबर का जो दिन है ये आपको क्लोज करेगा। आप अपने आप में, जैसे अगर हनुमान जी के बारे में आप लोगों को पता हो तो जब लंका पर जाना था और समुद्र के किनारे सारे वानर बैठे थे, तो सब सोच रहे थे कि इतनी बड़ी समुद्र को कैसे पार करें। हनुमान जी भी यही सोच रहे थे कि कैसे पार करेंगे, अरे तो बहुत बड़ा समुद्र है। तो जामवंत ने उनको याद कराया कि अरे बजरंगबली तुम इतने शक्तिशाली हो। तब जाकर उनको याद आया कि अच्छा हाँ मेरी शक्तियां ऐसे। उनको एक श्राप मिल गया था एक महर्षि के द्वारा, तो वो अपनी शक्तियां भूल जाते थे। तो बस ऐसी ही कंडीशन आपकी हो जाएगी, आप भूल जाएंगे कि आप क्या-क्या कर सकते हैं। आपको अपने आप को याद दिलाना है कि अरे मैंने ये किया है, मैंने वो किया है, अपनी लाइफ में ये ये अचीवमेंट करी है। खुद को इनकरेज करना है। अगर आप इनकरेज कर ले गए तो 15 तारीख आपके लिए बड़ा बढ़िया होगा, और इनकरेज नहीं कर पाए तो ज्ञान पंछी की तरह शांति से बैठे रहेंगे। ज्ञान पंछी जानते हैं कौन सा होता है? चलिए कमेंट में लिखिएगा ज्ञान पंछी कौन सा होता है। <laughs> देखता हूं कितने लोग लिखते हैं कमेंट में ज्ञान पंछी का नाम क्या है। <clears throat> गूगल मत करिएगा। 17 नवंबर के दिन ऊर्जावान रहेंगे। इस ऊर्जा का अगर आप अपने पक्ष में इस्तेमाल करते हैं तो चीजें आपके लिए सही रहेंगी, और अगर आप इस ऊर्जा का अनैतिक दुरुपयोग करने की कोशिश करते हैं तो ये ऊर्जा आपको ही बैकफायर कर देगी। तो मींस सदुपयोग करिएगा, दुरुपयोग ना करिएगा। इस दिन आप जिन चीजों में अपने आप को आगे ले जाना चाहते हैं दिन उसमें हेल्प करेगा, और इस दिन अगर आप कुछ नया काम करना चाहते हैं तो इसमें भी दिन पूरी पूरी मददगार साबित हो रहा है। 17 नवंबर के दिन धन के मामले में थोड़ा रुक करके, ठहर करके डिसीजन लेना है। वो फोन आता है ना, लोन ले लो, क्रेडिट कार्ड ले लो, उन लोगों को बोलना है भाई 17 तारीख आज मेरे को नहीं लेना ये सब, बाय बाय, बात खत्म। क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कम से कम करें, उधार लेकर के काम करने की कोशिश बिल्कुल नहीं करनी, पूरे दिन को टाल देना है, क्योंकि 18 तारीख आपके लिए थोड़ा अलग हो जाएगा। 17 तारीख को धन से संबंधित मामलों में ऐसी समस्या आ सकती है जब इंस्टेंट जरूरत पड़े कि अरे किसी से पैसा ले आते हैं और ये काम खत्म करते हैं, और वही ग्लिच होगा, वही ट्रैक ट्रैप होगा एक तरह से सिचुएशंस का। सिचुएशन भी ट्रैप बनाती है ना, तो वो सिचुएशंस का ट्रैप होगा जब आप फंस जाएं, तो आपको वो नहीं करना है। दूसरे, उधार देने के मामले में भी बड़ा चूजी रहना है, क्योंकि इस दिन दिया गया उधार वापस नहीं आएगा। तो अगर किसी की मदद करने को दे रहे हैं तो फिर नेकी कर दरिया में डाल, उसे वापस पाने की उम्मीद से मत दीजिएगा। मतलब ऐसा नहीं सोचना कि अरे हम दे रहे हैं डूब जाएगा, नहीं नहीं, फिर तो दीजिए ही मत। आप इसलिए दीजिए कि आपको हेल्प करनी है अगर आप सक्षम हैं तो, और इस टेंडेंसी से हेल्प कर दें कि हम हेल्प कर रहे हैं, अगर ये वापस करते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं करते तो भी हमें कोई परेशानी नहीं है, ठीक। और अगर वापस करें future में तो ले लीजिएगा। क्यों ले लीजिएगा? क्योंकि इससे उसकी हेल्प होगी। कैसे हेल्प होगी? जब आपने उससे दिए गए उधार के पैसे वापस ले लिए क्योंकि वो देने आया या आई है, तो उस पर्सन को भी एक मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ मैं किसी से उधार लेकर वापस कर सकती हूं, ठीक है। तो आपने उसकी हेल्प करी, और नहीं लिया तो आपने एहसान किया। दया वया मत दिखाइए, क्योंकि कोई भी व्यक्ति दया के लिए अगर पात्र है तो ये अच्छी बात नहीं है। ईश्वर न करे किसी को दया का पात्र बनना पड़े। <clears throat> मतलब ये मैं प्रे कर रहा था ईश्वर से, मैं नहीं चाहता कि दुनिया में कोई भी दया का पात्र हो, सब कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ें। कंपैशन अच्छी चीज़ है, दया बुरी चीज़ है, दया बहुत ही घटिया चीज़ है, दया को गाली की तरह लेता हूं मैं, लेकिन कंपैशन एक अलग चीज़ है। कंपैशनेट जब आप होते हैं तो दूसरे के दुख में दुखी हो जाते हैं, लेकिन जब दयावान होते हैं तो दूसरे के दुख को देख करके हेल्प करने की कोशिश करते हैं। एनजीओज दयावान होती हैं, एनजीओज आपके ऊपर दया करते हैं, एनजीओज कभी कंपैशनेट नहीं होते, इसीलिए दुनिया में समस्याएं खत्म नहीं हो रही। <laughs> 18 नवंबर की बात करें, धन के संबंध में कोई समस्या अगर चली आ रही है, भले एक दिन पुरानी हो या 100 दिन पुरानी, वो खत्म हो सकती है। इन्वेस्टमेंट आपको बेनिफिट्स देंगे। आपका धन से संबंधित मामलों में रुके हुए काम चल पड़ेंगे। रुके हुए पैसे के आने की बात नहीं कह रहा, रुके हुए काम जो धन की वजह से रुके हैं वो चल पड़ेंगे। और आर्थिक प्रगति करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया है। जॉब के और व्यापार के मामलों में चीजें आपके पक्ष में रहेंगी। व्यक्तिगत संबंधों में भी सुधार की संभावनाएं दिखती हैं। अब बात करते हैं 19 तारीख की। 19 नवंबर को आप, हाँ जी, 19 नवंबर को सामाजिक दृष्टिकोण से अपने आप को जितना इंप्रूव करने का प्रयास करेंगे उतना आप इंप्रूव होंगे, लेकिन ध्यान अपने सामाजिक स्टेटस का, यानी जो आपका सोशल स्टेटस है उसका भी रखना है। आप इस दिन लोगों के साथ कैसा बिहेव कर रहे हैं, कैसी डीलिंग कर रहे हैं, ये डिपेंड करेगा कि समाज में आपकी क्या रिस्पेक्ट या क्या इमेज बनेगी future में। इन चीजों के अलावा घबराहट से भरा दिन हो सकता है जब आप अपने आप को माने कि चीजें शायद आपके पक्ष में मूव नहीं होंगी। आपका ऐसा घबराना, ऐसा डर इन चीजों को सचमुच आपके पक्ष में आने से रोक रहा है। अपने डर को कंट्रोल कर लीजिए, सारी चीजें आपके फेवर में हैं। 20 नवंबर के दिन काफी ज्यादा पैशनेट रहेंगे, आक्रामक भी रहेंगे और मर्सीलेस रहेंगे, दयाहीनता रहेगी।
ठीक है, यहाँ पर कंपैशन की बात नहीं कर रहा, मर्सी की बात कर रहा हूं। मर्सीलेसनेस के साथ आप अपने लक्ष्य के प्रति आगे बढ़ेंगे और आपकी दयाहीनता आपसे भी रहेगी। कहते हैं ना कि आप अगर कैजुअल मोड में आ जाएं तो आगे नहीं बढ़ सकते, तो आप कैजुअल हो ही नहीं पाएंगे 20 तारीख को। जो ठानेंगे उसे करने के लिए आप बहुत तेजी से आगे बढ़ेंगे और करके ही मानेंगे, तो इसलिए चीजें आपके फेवर में आ सकती हैं। कोशिश करें दूसरों का कम से कम नुकसान हो 20 नवंबर को। तो धनु राशि, यह था आपके लिए राशिफल 14 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक का। दसवीं राशि लेते हैं कैप्रिकॉर्न यानी मकर राशि। मकर राशि आपके लिए 14 नवंबर का दिन बढ़िया रहेगा। कोई काम आपका पूरा हो सकता है। आप अपने काम को पूरा होने के बाद होने वाले लैक को लेकर के परेशान हो सकते हैं कि अब आगे क्या करेंगे, तो वो सिंपल है ना, थोड़ा एंजॉय कर लें अगर कोई काम पूरा हो गया है। इन चीजों के अलावा व्यापारिक मामलों में दिन आपके फेवर में रहेगा। पारिवारिक मामलों में भी समस्याएं नहीं होंगी, चीजें आपके पक्ष में चलेंगी। 15 नवंबर का जो दिन है ये आपके लिए काफी ज्यादा बढ़िया होगा, क्योंकि ये दिन आपको एक संतुलन प्रदान करेगा। अगर कुछ डिसबैलेंस चल रही थी लाइफ में तो उस डिसबैलेंस को कंट्रोल और मैनेज करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा। इस दिन आप अपने आप को अगर कुछ आगे ले जाना चाहते थे किसी स्पेसिफिक सर्कमस्टेंस में, किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर, तो उस चीज में अपने आप को साधने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा। 16 नवंबर की बात करते हैं। इमोशनल लैक का सामना करना पड़ सकता है आपको, बुद्धू बनाया जा सकता है, ऐसा समझें। <laughs> तो इसलिए दूसरों की बातों पर ध्यान देते समय इस चीज का भी ध्यान रखें कि कहीं कोई आपको बुद्धू बनाने की कोशिश तो नहीं कर रहा। अदरवाइज में आप अपने माइंडसेट को पॉजिटिव रखने की कोशिश करें, और लोग जो बुद्धू बनाएंगे ना, निगेटिविटी का भय दिखा करके ही आपको बुद्धू बनाने का प्रयास करेंगे। नकारात्मक चीजें भी बड़ी फायदेमंद और काम की होती हैं। अगर अंधेरा ना होता तो सूरज की कोई गिनती ही ना होती और सूरज की जरूरत भी नहीं होती। सोचिए, अगर इस पूरे ब्रह्मांड में प्रकाश फैला होता तो तारों की जरूरत होती नहीं होती। तो उनकी जरूरत इसलिए क्योंकि अंधकार है। तो अंध अब जैसे आप घर में हैं, आपने बल्ब लगा रखा है, अगर आपके घर में सनलाइट आती रहे, सूरज की रोशनी हर समय आती रहे, तो आप बल्ब क्यों जलाएंगे? तो हर चीज की जरूरत इसी तरह से होती है। हर चीज चाहिए और नहीं चाहिए दोनों है, तो इसलिए पक्ष और विपक्ष दोनों को लेकर के चलना है। अतः निगेटिविटी से घबराएं नहीं, बस उसे खुद के लिए पॉजिटिविटी में यूज कैसे करें इस पर फोकस करने का प्रयास करें। अंधेरे का इस्तेमाल कैसे करेंगे? अंधेरे का इस्तेमाल करने के लिए कभी देखा होगा आपने, जब आ, आ, कुछ ऐसी फोटोग्राफ्स होती हैं जिसमें शेडो होते हैं, शेडो यूज किए जाते हैं, सिलहाउट होता है, तो वो एक शेडो फोटोग्राफी होती है, तो उसमें वो अंधेरे और प्रकाश का सामंजस्य करके इस्तेमाल करते हैं चीजों को। तो वैसा ही आपको करना है, फोटो नहीं खींचनी, अपने जीवन को बेहतर करना है। <laughs> नहीं तो फोटो फोटो भी खींच सकते हैं, मर्जी आपकी।
<laughs> 17 नवंबर के दिन चीजें आपके लिए ऑटोमेटिकली फेवर में मूव होंगी। काफी ज्यादा मिलनसार व्यक्तित्व आप रहेंगे, काफी शांत व्यक्तित्व आप रहेंगे, अपनी इमेज की बड़ी परवाह आपको रहेगी और आप इस दिन अपने आप को एक ऐसा पर्सन मानेंगे जिसे रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए। और अगर सचमुच आप ऐसा मानते हैं तो इसी प्राइड में आपको रहना है, लेकिन घमंड नहीं करना है। हालांकि स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए भी 17 नवंबर बहुत फायदेमंद दिन रह सकता है। 18 नवंबर का दिन द्विपक्षीय मामलों में सफलता और अच्छापन दिखाता है। साथ ही साथ वैवाहिक जीवन व प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत बढ़िया रहेगा। जीवन साथी के साथ एक यादगार समय बिताया जा सकता है इस दिन, या बीतेगा, ऐसी सिचुएशंस बन रही हैं। और आपका लवर या आपकी प्रेमिका जो भी हैं, वे आपको कोई सरप्राइज गिफ्ट भी दे सकते हैं। जरूरी नहीं गिफ्ट में कोई सामान हो, हो सकता है सरप्राइज में आपको कोई प्यार भरी बात ही सुनने को मिल जाए, कुछ भी हो सकता है। 19 नवंबर के दिन आप थोड़ा आक्रामक और रूड दोनों रहेंगे, लेकिन गंभीर भी उतने ही रहेंगे। इसलिए आपकी आक्रामकता, आपका रूडनेस आपके अंदर छिपा रहेगा और जहां जरूरत होगी उसे वहीं पर आप यूज करेंगे। इस दिन अगर किसी गंभीर मामले में आप डिसीजन नहीं ले पा रहे या कोई क्रिटिकल डिसीजन लाइफ का पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो उन डिसीजंस को लेने के लिए 19 नवंबर सबसे बेस्ट दिन रहेगा। 20 नवंबर आपके लिए ऐसा दिन होगा जब आप बहुत ज्यादा करने की कोशिश करेंगे लेकिन सफलता प्राप्त नहीं करेंगे, इसलिए थोड़ा सा इंट्रोवर्ट हो जाएं, सावधान हो जाएं। गलती कहां है? गलती प्लानिंग में है। अगर प्लान नहीं है सही तो आप फेल हो सकते हैं, तो इसलिए पूरी प्लानिंग के साथ काम करें। और अगर दूसरे लोग आपको, जैसे वो कहावत कहते हैं ना, झाड़ के पेड़ पर चढ़ाना, झाड़ का पेड़ मतलब जिसमें एक ऐसा पौधा हो जिसमें डंडी नहीं होती, कहते हैं ना चने के पेड़ पर चढ़ा देना, तो मतलब उस तरह के लोगों से थोड़ा सावधान रहना है जो अनायास ही आपकी तारीफ करके, वाह वाही करके आपको ऊपर उठाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आप ऊपर कहीं जाएंगे नहीं, गिरेंगे धड़ाम से। तो सावधान जरूर रहिएगा, इस चीज का पुरजोर ध्यान रखें। तो मकर राशि, यह था आपके लिए राशिफल 14 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक का। ग्यारहवीं राशि लेते हैं एक्वेरियस यानी कुंभ राशि। कुंभ राशि आपके लिए 14 नवंबर का जो दिन है हर दृष्टिकोण से बढ़िया और आपके फेवर में रहेगा। चीजें आपके लिए मूव होंगी आपके पक्ष में। वैवाहिक जीवन, व्यापारिक संबंध, पारिवारिक जीवन, फ्रेंडली रिलेशनशिप, हर तरफ से चीजें आपके लिए फायदेमंद साबित होंगी। कोई परेशानी का सबब इस दिन नहीं है। 15 नवंबर के दिन भी चीजें इसी तरह से रहेंगी, लेकिन इस दिन आपके सम्मान में वृद्धि होगी, आप शाइन करेंगे और आप इस दिन को जितना ज्यादा संतुलन में लाने का प्रयास करेंगे उतना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। इस दिन वाहवाही में ना जाएं, अपनी तारीफों के पुल में बह ना जाएं, ठीक है, इन चीजों का ध्यान रखें। और कोई भी ऐसा काम नहीं करना जो अनायास ही आपकी इमेज को डाउन करता है।
16 नवंबर के दिन सिचुएशनली चीजें मूवमेंट की ओर जाएंगी, तो अगर किसी सिचुएशन से मूव करना चाहते हैं तो यह दिन उसमें हेल्प करेगा। अदरवाइज एक छोटी यात्रा की संभावना बन सकती है। शॉपिंग वगैरह पर भी जा सकते हैं आप, किसी दोस्त से मिलना भी हो सकता है। व्यापारिक मामलों के लिए दिन बहुत बढ़िया रहेगा। पारिवारिक मामलों में संबंध और ज्यादा मधुर और मीठे हो जाएंगे। 17 नवंबर यश को बढ़ाने वाला दिन है, लेकिन आपके अहंकार को भी इस दिन पुष्टि मिलेगी, वो भी बढ़ेगा। तो अहंकार को डाउन रखें, यश को बढ़ने दीजिए। नए काम को शुरू करने के लिए, नए काम को शुरू करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। साथ ही साथ किसी पुराने कार्य को जो चल रहा है उसमें एक जोर का धक्का मारने के लिए भी दिन बहुत बढ़िया रहेगा। आप उसमें भी थोड़ा एफर्ट करेंगे तो और पुश हो जाएगा वो काम। 18 नवंबर एक ऐसा दिन रहेगा जब आपको सोच विचार में जाना चाहिए, थिंकिंग करनी चाहिए और आपकी जो थिंकिंग है वो सेल्फ थिंकिंग होनी चाहिए। बैठ जाइए शांति से, सोचिए अपने जीवन के बारे में, अपने वर्तमान और भविष्य के बारे में, अपना आत्म साक्षात्कार करें, सेल्फ एनालिसिसमेंट करें, सेल्फ इंटरव्यू करें। इन चीजों से आपको बहुत फायदा मिलने वाला है। 20 नवंबर ठीक रहेगा, बढ़िया रहेगा। जिस तरह से दिन को ढालने की कोशिश करेंगे ये वैसा ढलेगा। ये दिन आपके अनुरूप मुड़ता जाएगा। अच्छा सोचेंगे तो अच्छा, बुरा सोचेंगे तो बुरा हो जाएगा। इसलिए अपनी थिंकिंग को पॉजिटिव और स्ट्रेट रखने की कोशिश करें। 20 नवंबर के दिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, सारा दिन बड़ा बढ़िया है। लोग आपके प्रति आकर्षित भी होंगे, मिलनसार व्यक्तित्व तो आपका बना रहेगा। आपके पर्सनालिटी की वजह से आपके कई दोस्त बन सकते हैं, लेकिन आप अपने आप में एक खोए खोए से पर्सन रहेंगे और ये खोया खोयापन किसी भी वजह से नहीं है, बस अनायास ही है। तो इस अनायास वाली सिचुएशन में अपने मन को सिर्फ वापस केंद्र में मोड़ना है, सेंट्रलाइज करना है। और जैसे ही अगर आपने मन को मोड़कर सेंट्रलाइज किया और आपके मन ने आपको बताया कि समथिंग इज मिसिंग और आपने कहा कोई बात नहीं, इफ एनीथिंग इज मिसिंग, तो उसको मिसिंग रहने दो। अगर कुछ मिस है लाइफ में और हमें याद नहीं आ रहा कि क्या मिस है तो उसे मिस रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे इस माइंडसेट में आते हैं आपके लिए सिचुएशंस सारी फेवर में आएंगी। तो कुंभ राशि सारा दिन, सात के सातों दिन आपके लिए अच्छे हैं, कोई निगेटिव कार्ड आपके लिए नहीं आया, बहुत बढ़िया हफ्ता आपका रहने वाला है। तो यह था आपका राशिफल 14 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक का। अंतिम राशि लेते हैं पाइसिस यानी मीन राशि। मीन राशि आपके लिए 14 नवंबर का जो दिन है, ओ, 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 ये थोड़ा सा मुश्किलों से भरा रहेगा, लेकिन ज्यादा परेशानी की बात नहीं है क्योंकि सारी सिचुएशन बाद में एंड ऑफ द डे आपके फेवर में आएगी। बट मिडिल में यानी कि दिन के शुरुआत में और बीच में जब चीजें आपके पक्ष में ना हो तो अपने आप को बहुत परेशान और पैनिक करने की जरूरत नहीं है, इस चीज का ध्यान रखिएगा।
15 नवंबर आपको काफी ऊर्जा से भर देगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में सफलता और पूर्णता मिलने के पूरे संकेत हैं। बट अगर एनर्जी वाइज आप अपने आप को लैक में फील करते हैं, जैसे कभी-कभी होता है ना कि ऊर्जा तो बहुत अच्छी, मतलब सिचुएशन आपके कंट्रोल में आने को तैयार है, लेकिन आप ही चद्दर तान के सो गए तो कोई क्या कर सकता है। तो कुल मिलाकर के अगर आप कैजुअल मोड में चले गए तो कोई कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अगर आप बैटल फील्ड में उतरकर आगे बढ़ने को तैयार हैं तो सफलता आपकी है और जीत आपकी होगी। 16 नवंबर के दिन सिचुएशन और चीजों में नाप तोल कर सोच समझकर आगे बढ़ना आपकी पहली प्रायोरिटी और टेंडेंसी होगी और इस टेंडेंसी के साथ आप आगे बढ़ें, ये सही है। वाणी में जो आपका नियंत्रण है उसका आप फायदा उठा सकते हैं और अपनी बातों से किसी को ऐसा प्रभावित कर सकते हैं कि आगे बहुत लंबे टाइम के लिए वो पर्सन आपके पक्ष में आ जाए। लेकिन इस चीज का भी ध्यान रखना है कि अगर आपने खुद से कुछ अनैतिक कार्य करना चाहा तो वो आपके लिए फायदेमंद नहीं होगा, नुकसान बहुत होगा। 17 नवंबर के दिन धन के मामले में ट्रायंगुलर सिचुएशन बन सकती है और इस ट्रायंगुलर सिचुएशन को मैनेज करके अपने फेवर में लाया जा सकता है। पॉइंट वन, पॉइंट टू, रिलेशनशिप में यह दिन बड़ा फायदेमंद होगा। पॉइंट थ्री, आपके सोशल स्टेटस के लिए भी ये दिन आपको सपोर्ट करेगा। तो कुल मिलाकर के 17 नवंबर आपके फेवर में है। बस इस दिन को अपने फेवर में बनाए रखना है, कंसिस्ट करना है, ये आपकी ड्यूटी है। 18 नवंबर का जो दिन है ये धन के मामले में आपको एक गाइडेंस ऐसा देता है कि आप अपने धन को कहां इन्वेस्ट करेंगे, किस तरह से उसे यूज करेंगे, इसके मामले में कॉन्शियस हो जाएं। अगर आप कॉन्शियस नहीं होंगे तो आप अपने पैसे को मल्टीपल वेज में लगा करके खराब कर सकते हैं। तो इसलिए आपको अपने जो आपके पास जो भी अर्निंग है, थोड़ी है ज्यादा है, जो भी है व्हाटएवर, उसको मैनेज करें, सिस्टमैटिक करने का प्रयास करें। अगर सिस्टमैटिक नहीं करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। 19 नवंबर का जो दिन है इस दिन रूडनेस आपकी थोड़ी बढ़ेगी, लेकिन इसके बावजूद आपके मन में प्यार की भावना बनी रहेगी। तो मतलब रूडनेस और प्यार, यानी कि रूडनेस और लव दोनों का एक कॉम्बिनेशन आप होंगे। तो चूंकि आप कॉम्बिनेशन होंगे तो जहां जरूरत हो रूडनेस की वहां रूडनेस दिखाइए, जहां जरूरत हो लव की वहां लव दिखाइए, लेकिन लोगों की बातों को अपोज ज्यादा मत करिए। लोग कभी-कभी इडियोटिक बातें करते हैं तो करने दीजिए, वो उनका अपना लाइफ स्पैन है, वो करते हैं तो करें। आप थोड़ा सा अपने आप में रहें और बिना वजह किसी को सलाह न दें। अगर कोई आपसे सलाह मांगे तो उसे सलाह दें। इन चीज़ों के अलावा जिन कार्यों में आप हाथ लगाएंगे उसमें आपको सफलता मिल सकती है। लेकिन अगर आप खराब मूड से एक निगेटिव माइंडसेट के साथ किसी काम को टच करते हैं तो उसमें असफलता भी मिल सकती है। अब बात करते हैं 20 तारीख की। 20 नवंबर बढ़िया दिन रहेगा, चीजें आपके पक्ष में रहेंगी, सिचुएशन आपके फेवर में रहेगी। इस दिन धन के मामले में किए गए प्रयास आपको सफलता दिलाएंगे। आपका दिन का पहला हिस्सा जितना बेहतर होगा उससे बेहतर आपका दिन का दूसरा हिस्सा हो सकता है। इस दिन आपको नियंत्रण सिर्फ इतना रखना है कि अपने बारे में लोगों को जानकारी कम दें, परिवार के प्रति पोजीशन में रहें और परिवार यानी अपनी फैमिली के प्रति आपके द्वारा जो आपका कर्तव्य है उसका पूरा परिपालन करें, अनुपालन करें, इस चीज का ध्यान रखें। जितना ज्यादा फैमिली के लिए आप करेंगे उतना फैमिली आपसे खुश होगी और आप सेल्फ सेटिस्फाइड भी उतना ही ज्यादा हो जाएंगे। तो मीन राशि, ये था आपके लिए राशिफल 14 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक का। तो आज के इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करूंगा। आज का जो वीडियो है ये आपको कैसा लगा अपने एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ pick a card reading में आपसे मुलाकात होगी। Okay, bye bye.